नमस्कार दोस्तों, राजस्थान में एक बार फिर से जो मौसम का मिजाज है वह बदलने वाला है, यानी मौसम ने एक बार फिर से करवट लेगा। 22 फरवरी से जो है राजस्थान में वह मौसम बदलने वाला है और कुछ ज़िलों में भयंकर बारिश हुए, कुछ ज़िलों में हल्की बारिश और कुछ में बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। यदि इसी प्रकार का मौसम रहा और तेज़ हवा के साथ बारिश आई तो खड़ी फ़सलों में किसानों को बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ेगा, यानी जो फ़सल है वह पककर तैयार हो चुकी है, जैसे सरसों है, गेहूँ है, इनमें हमें नुकसान यानी बहुत हद तक नुकसान देखने को मिल सकता है। इसी प्रकार की तेज़ हवाएँ होंगी जैसा आप वीडियो में देख पा रहे हैं। कुछ दिन की राहत के बाद एक बार फिर से प्रदेश में बदलता हुआ मौसम सर्दी का एहसास करवाने लगा है। प्रदेश के करीब सभी ज़िलों में रात के तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। करीब डेढ़ दर्जन ज़िलों में रात का पारा 10 डिग्री से नीचे पहुँच गया है। 22 फरवरी से एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है। पश्चिमी विक्षोभ के चलते कई जिलों में बारिश की चेतावनी दी गई है। बीते दो दिनों से रात के तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। बीती रात प्रदेश के करीब सभी जिलों में रात के तापमान में एक से दो डिग्री की गिरावट दर्ज की गई। वहीं करीब आधा दर्जन जिलों में रात का तापमान आठ डिग्री से नीचे दर्ज किया गया। इसके साथ ही करीब डेढ़ दर्जन जिलों में रात का तापमान एक बार फिर से 10 डिग्री से नीचे पहुँच चुका है। सभी जिलों में करीब एक से दो डिग्री तक तापमान गिरने की उम्मीद बरकरार बनी हुई है। 22 फरवरी के बाद एक बार फिर से शीतलहर व तेज हवाओं का रुख जारी रहेगा, जिससे खड़ी फ़सलों में नुकसान की संभावना जताई जा रही है। यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे इसी प्रकार की नई नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे HSP किसान द्वारा। किसान व बागवानी संबंध भी नई नई वीडियो आपको मिलती रहेंगी हमारे यूट्यूब चैनल द्वारा। 22 फरवरी से 25 फरवरी तक जो किसानों के लिए है वह गंभीर चिंता का विषय बना रहेगा, क्योंकि इस टाइम में जो तेज़ हवाओं का रुख जारी रहेगा और बारिश के साथ ओलावृष्टि की भी संभावना जताई जा रही है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।